अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आती हैं, आपको समझ लगता है, तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेर करिए और व्यूज बढ़ाईए आज हम जिस टापिक पर डिसकस करने जा रहे हैं, वो टापिक बहुत फामिलियल हो चुका है GST, GST की फुल फॉर्म है, Goods and Services Tax, Goods and Services Tax, that is the GST अब मैं आपको टैक्स के बारे में थोड़ी सी इन्फॉमेशन दे दूँ, क्योंकि जर्नल के लिए मेरे टैक्स की इन्फॉमेशन होनी फड़ा बेस होना बहुत ज़रूरी है जर्नल विदाउट टैक्स अधूरा है, तो मेरे जो टैक्स होते हैं, वो क्या होता है, टैक्स आपको पता है कि हमें कोई एक कमपल्जरी पेमन्ट देनी पड़ती है, गर्मेंट को, जब हम कोई ट्रेड करते हैं, या कुछ भी, हमारे पास कोई प्रापर्टी है, या हम इं tax and indirect tax, जो direct tax होते हैं वो directly आप पर impose किये जाते हैं, जिस बंदे की वो property होती है, income होती है, wealth होती है, उसी पर directly government tax impose करती है और वो बंदा directly government को tax देता है, that is called direct tax, लेगिन indirect tax होता है कि आप directly government को pay नहीं करते, आपके विहाब पे पहले कोई और pay करता है, उसके बाद आप उस बंद को pay कर देते हो, जिसने आपके विहाब पे tax pay किया होता है, मैं एक example आपको पताती हूँ, suppose करिए कि आपने एक toothpaste बजार से खरीता, without GST, जो वो toothpaste था, या साबुन है, कुछ भी है, perfume है, तो आप without GST है, जो उसकी value है, without tax, उसकी value है 30 रुपीज, और अगर मैं उस पर tax डाल दे करती हूँ, तो उसकी value है, suppose करिए 38 रुपीज, suppose 38 रुपीज, 8 रुपीज tax के हैं, वो person उसने पहले जैसे आपने किसी नहीं है, आपने perfume या toothpaste जो भी खरीदना है, किसी shopkeeper से खरीदना है, उस shopkeeper ने पहले से ही आपके विहाब पे, पहले से ही वो taxes वगरा pay करके रखे, क्यों अब वो जो perfume या toothpaste है, वो आपको बेचने जा रहा है, तो वो आपसे tax की amount ले लेगा, जैसे 30 रुपीज थी उसकी amount, और उसकी उपर 8 रुपीज क्या था, टैक्स था, तो वो आपसे 38 रुपीज लेगा, पर वो 8 रुपीज पहले पे कर चुका है, इसका मतलब यह indirect channel हो गया आपने tax पहले पे नि किया, आपने कप पे किया, जब आपने वो चीज उस shopkeeper से क्रीदी और वो shopkeeper पहले से ही आपके कारण tax पे कर चुका था, तो मतलब indirect tax tax का जो बोज होता है, वो ultimetry किस पे आता है, consumer पे, जो उस चीज को क्या करता है, consume करता है, तो indirect tax जो है, पहले तो ब आप GST लग जया है, GST का मतलब goods and services tax, आपको अलग-लग दाइरों में tax calculate करने की कोई जुरूरत नहीं होती है, अलग-लग stages पे, अब आप एक बार ही tax calculate करते हो, तो आपके लिए ये समझना बहुत जुरूरी है, कि जो GST है, उसकी categories कितनी है, GST के categories है, CGST, SGST and IGST, अब ये CGST SGST और IGST क्या है, मैं आपको ये बताती हूँ, सपोस करिए कि आप अमरिसर में रहते हो, और आप अमरिसर में ही पंजाब के निवासी हो, आइमिंटो से स्टेट आप की पंजाब है, तो आप पंजाब में ही चीज़े बेच रहे हो, तो आपको CGST और SGST शामिल करना पड़े अपनी सेल वेल्यू में, लेकिन अगर आप ये चीज़े पंजाब में रहके किसी और स्टेट को बेच रहे हो, जैसे बिहार को, डैली को, महराश्च्र को, तो आपको क्या लगाना पड़ेगा उस पे IGST, अब ये नहीं है कि एक ही स्टेट में बेचने पर टैक्स डबल हो जाएगा, ऐसा नहीं है, वो टैक्स दो हिस्वों में डिवाइड हो जाएगा, सपोस करिए कि कि किसी एक आइटम पे GST का रेट 18 परसंट है, किसी भी एक आइटम पे GST का रेट है 18 परसंट, तो 18 परसंट अगर आप अपनी स्टेट में चीज़ बेचते हो, तो CGST और SGST न वो स्टेट का में डिवाइड हो जाएगा, अगर आप अपनी ही स्टेट में चीज़ बेच रहे हो, तो आपको CGST और SGST दोनों टैक्स अप्लाई करने पड़ेंगे, CGST और SGST अलग-लग डबल डेट नहीं बनता, एक ही टैक्स है, उसको दो पार्स में डिवाइड कर दिया जाता है, लेकिन अगर आप अपनी स्टेट से बाहर चीज बेच रहे हो, तो आपको क्या पे करना पड़ेगा, क्या अप्लाई करना पड़ेगा, IGST, IGST पूरा 18% अप्लाई हो जाएगा, वो ही रेट का, इसके मतलब यह हुआ, कि जो GST है, वो अगर हम चीज खरीदते हैं, तो हमें टैक्स पे करना पड़ता है, लेकिन अगर हम चीज को बेच रहे हैं, तो हमें टैक्स मिलता है, किससे, जिसको हम चीज बेच रहे हैं, उससे हम टैक्स कलेक्ट करते हैं, इसका मतलब यह हो गया, कि जब हम GST पे करेंगे, जब हम चीज खरीदेंगे, GST पे करेंगे तो वो GST हमारा expense होएगा debit all expenses and losses और अगर हम चीज को बेचेंगे तो GST collect करेंगे तो वो GST हमारा क्या होएगा income होएगे credit all incomes and gains तो ये हमारी GST की short समदी थी जो मैंने general के point of view से आपको समझा दी मतलब GST tax है जब हम चीजे खरीते हैं तो हम पर tax लगता है तो वो हमारा खर्चा होता है लेकिन अगर हम चीजे बेचते हैं तो हम tax collect करते हैं और वो हमारी income होती है तो इस तरह से GST journal के भी हाप पे जितना चाहिए था उसके theory या context मैंने उतना समझा दिया अब हम next video में transactions लेके journal pass करेंगे with GST thank you